हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं संत शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का इम्पोर्टेंट वीडियो हमारी उन छात्राओं के लिए होने वाला है, जी हाँ, जो भी जो अभी अभी BA first semester में एडमिशन लिए हैं। जी हाँ, जो भी हमारी छात्राएँ, जो भी स्टूडेंट्स BA first semester में एडमिशन लिए हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। उनके कोर्स से रिलेटेड इसमें जानकारी दी जा रही है। जी हाँ, स्पेशली छात्राओं के लिए यानी गृह विज्ञान के बारे में चर्चा की जाएगी। जी हाँ, home science यानी गृह विज्ञान के बारे में, उसके कोर्स के बारे में इस वीडियो में चर्चा की जाएगी दोस्तों। तो जो भी हमारे girls student BA first semester में इस बार एडमिशन लिए हैं, जी हाँ, आप, आप जान चुके हैं कि आपकी जो परीक्षाएं होनी है, आपका सारा कोर्स जो है, जो अभी आप फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर हुआ करता था, अब आपका सेमेस्टर वाइज सारी परीक्षाएं होनी है। जी हाँ, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार सारी यूनिवर्सिटीज़ यानी जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं सब का जो syllabus है वो लगभग सेम कर दिया गया है, यानी सेम syllabus सारी यूनिवर्सिटीज़ में चलता है। तो जो भी स्टूडेंट किसी भी यूनिवर्सिटीज़ के हैं उन सब के लिए ये वीडियो जो मिनिमम syllabus जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित किया गया है, तो उसको आप फटाफट देख लीजिए कि आपको क्या-क्या चीज़ पढ़ना है। जी हाँ, इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को BA first semester के स्टूडेंट जो गृह विज्ञान ले रखे हैं उनके लिए उनके कोर्स के बारे में, उनके syllabus के बारे में दोस्तों इसमें चर्चा की जाएगी। जी हाँ, syllabus के बारे में तो फटाफट वीडियो को देख लीजिए, अंत तक जरूर देखिएगा, चूँकि सारे syllabus के बारे में आप जानकारी ले लीजिए, उसके बाद इसका अध्ययन प्रारंभ करेंगे आप लोग। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को, और इससे पहले आप जुड़े रहिए, चूँकि इसके बाद syllabus के बाद आपके जो भी वीडियोज रहेंगे, आपके जो भी कोर्स से रिलेटेड जो भी चैप्टर या टॉपिक बाई टॉपिक जो कुछ चीज़ें रहेंगी, सबका वीडियो जो है वो आपको उपलब्ध कराया जाएगा। तो इसके लिए आप चैनल से जुड़े रहिए, और जुड़ने के लिए बस एक ही काम करना है तो, तो आप लोगों को क्या करना है कि सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना है। जी हाँ, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए दोस्तों, B A B A first year के बारे में है, BA first year semester one गृह विज्ञान पेपर वन लिखा हुआ है। जी हाँ, आप जान लीजिए कि गृह विज्ञान में आपके जो एक पेपर आपका लिखित होता है, दूसरा आपका जो रहेगा वो प्रैक्टिकल का पेपर होता है। जी हाँ, प्रैक्टिकल प्रैक्टिकली सब्जेक्ट है, चूँकि गृह विज्ञान है, भूगोल है, ये सारे प्रैक्टिकली सब्जेक्ट होते हैं, तो आपका प्रैक्टिकल भी होना रहता है। अब ये लिखित परीक्षा का आपका पे, पेपर है कि क्या चीज़ इसमें आपको पढ़ना है। पेपर का नाम आपका है पोषण और मानव विकास के मूल सिद्धांत। जी हाँ, पोषण और मानव विकास के मूल सिद्धांत, ये आपके पेपर का नाम है, आपके कोर्स का नाम है। उसके बाद देखिए कि क्या-क्या चीज़ें हैं। कार्यक्रम वर्ग प्रमाण पत्र यहाँ लिखा गया है। कार्यक्रम जो आपका है ये एक वर्ष का है, यानी बीए प्रथम वर्ष के बारे में चर्चा की जा रही है और सेमेस्टर फर्स्ट के बारे में। जी हाँ, प्रथम वर्ष के First semester के बारे में, दो सेमेस्टर आपके प्रत्येक वर्ष में होने हैं, तो ये First semester के बारे में चर्चा की जा रही है। विषय आपका home science यानी गृह विज्ञान है।
उसके बाद कोर्स कोड यहाँ पर दिया गया है A one three zero one zero one T, ये आपका कोर्स कोड दिया गया है। उसके बाद पाठ्यक्रम के बारे में जो पाठ्यक्रम का शीर्षक है वो क्या है, पोषण और मानव विकास के मूल सिद्धांत, जैसा कि ऊपर ही बताया गया था उसी, यानी ये आपके पेपर का नाम रहेगा। और फिर पाठ्यक्रम के परिणाम जो हैं, यानी जो syllabus के आउटकम्स होते हैं, तो पाठ्यक्रम के पूरा होने पर छात्र निम्न में सक्षम होंगे। क्या-क्या चीज़ आप लोग जान सकेंगी इसको पढ़ने के बाद, इसी के बारे में बताया जा रहा है। शरीर विज्ञान आधारित पाठ्यक्रमों को समझने के लिए छात्रों को तैयार करें। छात्र खाना पकाने के विभिन्न तरीकों से परिचित होंगे। पोषक तत्वों से भरपूर खाद्य पदार्थों के व्यवहारिक ज्ञान से परिचित छात्र, यानी ये सारी चीज़ें आप जान सकेंगे इस कोर्स को पढ़ने के बाद। तो ये मेन नहीं है दोस्तों, मेन आपका जो है वो है, अब आगे देखते हैं कि आपका कोर्स क्या है, ये चीज़ आपका मेन रहेगा। तो कोर्स यहाँ पर देखते हैं, लिखा गया है मूल अनिवार्य या वैकल्पिक भी गृह विज्ञान हो सकता है। तो आप और उसके बाद मैक्सिमम अंक जो यहाँ पर मैक्सिमम नंबर जो होते हैं 25 प्लस 75, और न्यूनतम उत्तीर्ण अंक दिया गया है, यानी न्यूनतम उत्तीर्ण अंक आप जानते हैं 33% होता है। व्याख्यानों को कुल संख्या यानी नंबर ऑफ लेक्चर जो आप कह सकते हैं, व्याख्यानों की 60 दिया गया है, 60 लेक्चर में क्लियर हो जाएगा। उसके बाद अब आइए देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ आपको पढ़ना है। इकाई के अनुसार इकाई वन आपकी ये है, फर्स्ट इकाई में क्या-क्या चीज़ आपको पढ़ना है। विषय के अंतर्गत प्रारंभिक गृह विज्ञान और वर्तमान युग में इसकी प्रासंगिकता, यानी ये टॉपिक पढ़ना है दोस्तों। भारतीय गृह वैज्ञानिकों द्वारा दिया गया योगदान, यानी M Swaminathan, C V Gopalan, S K Dey, Rabindranath Tagore, यानी जो भी ये भारतीय गृह वैज्ञानिक हैं इनके द्वारा गृह विज्ञान में क्या योगदान दिया, इसी के बारे में दोस्तों इस टॉपिक के अंतर्गत आपको पढ़ना होगा। यानी व्यवहारिक गृह विज्ञान क्या है और वर्तमान युग में इसकी प्रासंगिकता या पारंपरिक गृह विज्ञान ये क्या चीज़ होता है और वर्तमान युग में इसका क्या यूज है, ये सारी चीज़ इस टॉपिक के अंतर्गत आपको पढ़नी होगी। और इन वैज्ञानिक गृह वैज्ञानिकों द्वारा यानी इन राइटर्स द्वारा जो योगदान दिया गया है गृह विज्ञान के क्षेत्र में, इसको पढ़ना होगा। अब सेकंड यूनिट में दोस्तों आपको पढ़ना है, यानी सेकंड यूनिट में क्या चीज़ पढ़ना है, कोशिका और पाचन तंत्र, श्वसन और हृदय प्रणाली, यानी ये चीज़ आपको पढ़ना है, कोशिका और पाचन तंत्र से रिलेटेड, श्वसन और हृदय प्रणाली, यानी जो आप ये आपका बायोलॉजी से रिलेटेड चैप्टर रहेगा। आपको इंटर में भी गृह विज्ञान में बायोलॉजी के काफ़ी चैप्टर जो हैं वो आपको पढ़ाए जाते हैं, आप उसको पढ़ चुके होंगे। तो उसी से रिलेटेड ये सेकंड यूनिट आपकी रहेगी, यानी दूसरी इकाई में। उसके बाद देखते हैं दोस्तों कि आगे क्या चीज़ आपको पढ़ना रहेगा, अगली यूनिट में क्या पढ़ना है ये देख लीजिए फटाफट।
तृतीय यूनिट में देख लीजिए, जो भी हमारी स्टूडेंट्स हैं वो तृतीय यूनिट में देखें कि क्या चीज़ आपको पढ़ना है। खाद्य और पोषण, जी हाँ, खाद्य और पोषण के बारे में पढ़ना है। और उसके बाद भोजन अर्थ, वर्गीकरण और कार्य पढ़ना है, यानी भोजन का क्या अर्थ है, वर्गीकरण क्या है, भोजन का वर्गीकरण और उसके कार्य क्या होते हैं, ये सारी चीज़ आपको तृतीय यूनिट के अंतर्गत पढ़नी है। फिर पोषण की, पोषण या पोषण की अवधारणा आपको पढ़ना है। उसके बाद पोषक तत्व, मैक्रो माइक्रो स्रोत और कमी रोग, यानी पोषक तत्व जो होते हैं विटामिन या इन सब चीज़ों के बारे में आपको पढ़ना रहेगा। उसकी कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी रहेगी इस यूनिट के अंतर्गत। उसके बाद चौथी यूनिट में आपको क्या पढ़ना है देख लीजिए फटाफट। चौथी यूनिट में क्या पढ़ना रहेगा, खाना पकाने के तरीके, यानी खाना पकाने से रिलेटेड, खाना पकाने के दौरान पोषक तत्वों के संरक्षण के तरीके, फ़ायदे और नुकसान, यानी ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी रहेगी कि खाना पकाने के क्या-क्या तरीके होते हैं, किस तरह से पोषक तत्वों का संरक्षण होता है, किस तरह से खाना पकाया जाए और उसके फ़ायदे नुकसान क्या होते हैं, ये सारी चीज़ इस टॉपिक के अंतर्गत आपको पढ़नी रहेगी। फिर खाद्य पदार्थों के पोषण मूल्य को बढ़ाने के पारंपरिक तरीके, ये चीज़ आपको जानने होंगे। फिर अंकुरण, किण्वन, खाद्य तालमेल आदि, यानी ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी रहेंगी। तो चतुर्थ यूनिट के अंतर्गत यानी चौथी इकाई के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी रहेंगी। उसके बाद ये भाग ए का है, भाग बी में यानी पांचवी इकाई में क्या-क्या चीज़ आपको पढ़ना है आगे देखते हैं। पांचवी इकाई में देख लीजिए क्या-क्या चीज़ आपको पढ़ना रहेगा। मानव विकास का परिचय, जी हाँ, मानव विकास का परिचय आपको पढ़ना है। अवधारणा परिभाषा इसकी पढ़नी है और विकास इसका पढ़ना है। और क्या पढ़ना है, यहीं से अवधारणा परिभाषा और मानव का अध्ययन करने की ज़रूरत है, यानी ये टॉपिक्स पढ़ने हैं। डोमेन, चरण और संदर्भ, वृद्धि और विकास के सिद्धांत और विकास के निर्धारक, अनुवांशिकता और पर्यावरण, यानी ये सारी चीज़ें आपको इस टॉपिक के अंतर्गत यानी टॉपिक नंबर फाइव जो आपकी है, यूनिट नंबर फाइव जो है उसके अंतर्गत ये आपको पढ़ना होगा, इकाई पाँच के अंतर्गत। अब उसके बाद क्या पढ़ना है दोस्तों, आगे देखते हैं कि आगे क्या पढ़ना है। आपकी जो अगली यूनिट है, अगली इकाई जो है उसमें क्या चीज़ पढ़ना है ये फटाफट देख लीजिए। यूनिट नंबर छः के अंतर्गत आपको क्या पढ़ना है, इकाई छः के अंतर्गत प्रसव पूर्व विकास और जन्म प्रक्रिया, यानी ये पढ़ना है। इस टॉपिक के अंतर्गत गर्भाधान, गर्भावस्था और प्रसव के जन्म के चरण, यानी ये सारी चीज़ें आपको इस टॉपिक के अंतर्गत पढ़नी होगी। और फिर उसी के अंदर अगली टॉपिक इसी में क्या रहेगी, डिलीवरी के प्रकार, प्राकृतिक सौ सेक्शन बीच या होम बनाम असिस्टेड डिलीवरी, इस यानी ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी रहेंगी इसके अंतर्गत। फिर और क्या पढ़ना है, नवजात शिशु की शारीरिक बनावट और क्षमताएं, इसके बारे में भी अध्ययन करना रहेगा। प्रसव पूर्व विकास को प्रभावित करने वाले कारक, इसके बारे में भी आपको अध्ययन करना रहेगा। यानी ये आपकी छठी यूनिट के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी रहेगी। उसके बाद सातवीं यूनिट जो है उसके अंतर्गत आपको क्या पढ़ना है देख लीजिए फटाफट। सातवीं यूनिट में आपको शैशवावस्था या शैशवावस्था और पूर्व स्कूली के दौरान विकासात्मक कार्य मंच, ये अध्ययन करना रहेगा इस टॉपिक के अंतर्गत। उसके बाद अगला टॉपिक इसी में रहेगा शारीरिक और मोटर विकास, यानी ये पढ़ना रहेगा। फिर अगला टॉपिक सामाजिक सामाजिक और भावात्मक विकास, अगला टॉपिक आपको पढ़ना है। अगला टॉपिक इसी में है संज्ञानात्मक और भाषा विकास, यानी ये अगला टॉपिक आपको पढ़ना रहेगा। तो सातवीं यूनिट के अंतर्गत ये आपको चार टॉपिक पढ़ने रहेंगे। जी हाँ, चार टॉपिक, फोर टॉपिक्स आपको पढ़ने रहेंगे। शैशवावस्था और पूर्व स्कूली के दौरान विकासात्मक कार्य मंच या शारीरिक और मोटर विकास और सामाजिक और भावात्मक विकास, संज्ञानात्मक और भाषा विकास, यानी ये फोर टॉपिक्स जो हैं वो आपको इसके अंतर्गत पढ़ने रहेंगे। उसके बाद यूनिट नंबर एट में आपको क्या पढ़ना है देख लीजिए, लास्ट और यूनिट रहेगी आपकी, यानी आपके जो कोर्स है वो टोटल एट यूनिट में डिवाइड है, तो ये लास्ट यूनिट आपकी रहेगी। प्रारंभिक बचपन यानी पूर्व विद्यालय वर्ष, इससे रिलेटेड कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं। प्रारंभिक बचपन के दौरान विकासात्मक कार्य, ये टॉपिक आपको पढ़ना है। शारीरिक और मोटर विकास, ये आपको पढ़ना है। सामाजिक और भावात्मक विकास और संज्ञात्मक और भाषा विकास, यानी ये चीज़ आपका था शैशवावस्था पूर्व स्कूली वाला, और ये है प्रारंभिक बचपन यानी पूर्व विद्यालय, यानी शैशवावस्था का मतलब बहुत छोटे जब आप रहते हैं तब की बात है, और ये प्रारंभिक बचपन की बात है। तो दोनों के बारे में, दोनों अवस्थाओं के बारे में सेम टॉपिक आपको पढ़ने रहेंगे, यानी सातवीं और आठवीं यूनिट में टॉपिक वही आपके हैं, बस क्या है दोस्तों वो पूर्व अवस्था है और ये उसके बाद की अवस्था है। जी हाँ, वो शैशवावस्था है और ये बचपन की अवस्था है। तो ये सारी चीज़ें आपको गृह विज्ञान के अंतर्गत पढ़नी है BA first semester के स्टूडेंट को, यानी जो भी अभी एडमिशन लिए हैं, जो भी बीए में एडमिशन अभी लिए हैं, उनके लिए ये उनका कोर्स है। ये वीडियो आपने देखा तो वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं, और कमेंट बॉक्स में आप अपने जो भी आपको वीडियो चाहिए या जो भी सब्जेक्ट से रिलेटेड अदर सब्जेक्ट जो भी आपका हो उसको आप टाइप कर सकते हैं, बता सकते हैं, तो उसके बारे में भी आपको पूरी जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।